हेलो फ्रेंड्स लेहसुन की उन्नस सफल वैग्यानिक खेती में आपका मोस्ट वैलकम है और आज की इस वीडियो पर हम लेहसुन की A2Z जानकारी सियर करने बाले हैं जैसे उपज को बढ़ाने के लिए कौन सी जरूरी खाद आपको लेहसुन की फसल पर देना चाहिए कीटों की रोक्त हम आपके स्प्रिकार कर सकते हैं और याद रखिए जो फ्रिप्स एक ऐसा सेकंग पेस्ट एसा रस्चूसक कीट है यदि हम लेहसुन की फसल पर फ्रिप्स को रोक नहीं पाते हैं तो यह हमारी फसल को लगभग 40-50% तक उपच को कम कर सकता है और कंद को बढ़ान अनुकूल समय, मौसम, क्लाइमेट कंडिसन और किस प्रिकार की मिट्टी पर लेहसुन की फसल सबसे ज़्यादा उत्पादन निकाल सकते हैं और उन्यत किसमों के बारे में बात करेंगे खाद का सेडूल, इस परे सेडूल के 77 प्रति एकड कितने बीच की आपको सीट्स की आवसकता पढ़ने वाली है और लेहसुन की फसल पर पीलापन की शमस्याती तो कैसे आप रोक थाम कर सकते हैं और कंड की आकार, साइज और क्वाल्टी को आप कैसे बढ़ा सकते हैं एवाम खेत की तैयारी किस प्रिकार करना है एवाम वेसल डोच पर कौन-कौन सी खादों का कॉम्बिनेशन लेना है एवाम लेहसुन की क्रॉप की लाइफ साइकल कितने दिन की यह फसल है और लेहसुन की हर एक आने वाली समश्या का समधान आपको एकदम सरल भासा पर इस वीडियो की माध्यम से मिलने वाला है तो नमस्कार दोस्तों मैं हूँ आपका होश्ट ए काफी अनुकूल टाइम माना जाता है यानि 20 सितंबर से लेके 20 अक्टूबर का जो टाइमिंग है काफी परफेक्ट है लेहसुन की बुवाई करने के लिए अब बात करते हैं मौशं क्लाइमेट्स कंडिशन एवाम मिट्टी तो जो टेंप्रेचर है निवन्तम और अधितम टेंप्रेचर 35-36 डिग्री सेल्सियस काफी वेस्ट माना जाता है और इसके लिए जो प्रमुक्रूप्स है पीली मिट्टी, काली मिट्टी, काली दोमाट, जैलोड मिट्टी और मीडियम हलकी मिट्टी के साथ साथ जो मिट्टी है उसकी पीएच वैलू 5.5 से ह जल धारन की छमता अच्छी हो यानि वाटर होल्डिंग कैपसिटी अच्छी होनी चाहिए एवाम उपयोक्त जीवास पदार्थ वाली उपजाव भूमी पर आप अधिक से अधिक उतपादन निकाल सकते हैं लेसुन की खेती कर सकते हैं अंगले टॉपिक की ऊपर डिसकसन क कराना है खेत तयार करना है एवाम बेसर डोच पर आपको कौन-कौन सी खाद है देना है किरपिया इस टॉपिक को ध्यान से सुनिए और समझिए तीन से चाट ट्राली देशी गोबर की एकदम पकी हुई खाद होनी चाहिए 50 किलोग्राम डीएपी डाई आमोनियम फास 30 किलोग्राम और 30 किलोग्राम एमोपी अब जो एमोपी 60% वाली आती है एमोपी मिरोट और पोटास 30 किलोग्राम लेना है और उप्योक्त सभी खादों को मिक्स करके यदि आपकी लहसुन की फसल पर इस पेसल रूप से यदि जड़ों पर कोई समस्य आती है या फिर की सहायता से खित को समतल कराईए अंगली टॉपिक के ऊपर डिसकसन करते हैं लहसुन की उन्नत किसमें जो लहसुन की उन्नत किसमें है उटी लहसुन, जी टू, रिया वन, विदीसा, अमेठा और एलिफेंटा जैसी बैराइटी को आप लगा सकते हैं अब जो उटी लहसु लहसुन की बुआई थोड़ी जल्दी हो जाती यानि एक सितमबर से पंदर सितमबर की आसपास की टाइमिंग है उटी लहसुन के लिए काफी परफेक्ट मानी जाती है और सीट्स रेट उटी लहसुन का 10,000-12,000 रुपे प्रति कोईंटल की आसपास चल रहा है उटी उपाई की जाती है और वहीं यदि आप जी टू लहसुन को लगाते हैं तो इसका जो मार्केटिंग रेट है यदि आप लगाते हैं तो 7,000-8,000 रुपे कोईंटल की आसपास जी टू लहसुन का मार्केटिंग प्राइस चल रहा है तो आप कौन सी वैराइटी लगाते हैं और आपने आधे कताम कितना उत्पादन निकाला है लहसुन की फसल से हैं आप कमेंट सेक्षन में ज़रूर बताएं फ्रेंड्स बात करते हैं प्रती एकड सीट्स की आवसकता यानि एक एकड में कितनी कलियां लगती हैं तो 150-160 kg प्रती एकड की दर्सें कलियों की आवसकता होती है यदि मेडियम साइज की कलियां है तो अब प्लांट जो डिस्टेंस है यानि सोइंग का जो डिस्टेंस है किरपया ध्यान दीजिए पौधे से पौधे का जो distance है 3-4 इंच रखना है और line से line का जो distance है 5-7 इंच आप रख सकते हैं और 2-5 इंच गहराई पर आप बौआई कर सकते हैं बौआई की जो method है अलग-अलग बिधियों से रूपाई की जाती है यानि बौआई की जाती है अंगले topic के उपर discussion करते हैं बीज उपचार जो काफी जादा जरूरी है क्योंकि यदि आप seeds treatment नहीं करते हैं बीज उपचार नहीं करते हैं तो जल संबंदित फपूंदी जनतर रोगों का प्रिकोव आपको देखने के लिए मिल सकता है तो आप जैसी बौआई करते हैं स्वस्त जर्मिनेशन स्वस्त ग्रोध देखने के लिए मिल है और फपूंदी जनतर रोग ना आए तो आपको बीज उपचार जरूर करना चाहिए यदि आपके खेत में जड़ संबंदित फंगस कम आते हैं तो आप कारवेंडा जम 12% प्लस मेंग को जब 30% जो डबलू पी फपूंद नासक आती है उसको आपको एक किलो ग्राम बीजों को कल्लियों को पांच ग्राम फपूंद नासक से बीजों को उपचार करना चाहिए आती फपूंद नासको एक किलोग्राम सीट्स को आप दो एमल की दर से बीज उपचार कर सकते हैं इसके अलाव वहाई आपको करनी चाहिए अंगला टॉपिक खरपतवार की रोक्ताम जो की लहसुन की फसल पर काफी इंपोटेंट टॉपिक्स है खरपतवार की रोक्ताम आ देवर की सहाथा से ही आपको खिस से खरपतवार को बाहर निकलवाना चाहिए निंदाई गोडाई आपको करवाना चाहिए बैसे रासानिक विधी कौन सी है कि प्री इमर्जिंग हार्वी साइट यानि बौई जैसी आपने की एक से दो घंटे बाद आप पैंडा मैथलीन 30 30% EC को एक लीटर 200 लीटर पानी में घोल करके आपको छड़काप करना चाहिए कप करना चाहिए जैसे आपने रोपाई की है उसके एक से दो घंटे बाद ही आप पैंडा मैथलीन 30% EC को स्प्री कर सकते हैं आप कोई ज्यादा महंगा नहीं है पैंडा मैथलीन एक लीटर की क लहसुन की फसल बुआई से जब 25 से 30 दिन की हो गई हो या फिर लहसुन की फसल पर खरपदवार 3-5 पत्ति के देख रहे हो तब आप पोस्ट एमर्जेंट खरपदवार ना सक्का स्प्रे कर सकते हैं तो इसके लिए जो बेस्ट है उसके लिए आपको पहले खेद पर सीचा करना चाहिए हमारे हिसाब से यदि आप पोस्ट एमर्जेंट हर्वी साइट का स्प्रे करना चाहते हैं तो पहले खेद पर सीचा जरूर कर लें जैसे फसल को लंबा जटका ना आए इसके अलाब जहां तक यदि पौसिबल हो शंभव हो तो लेबर मजदूरों की साहता से क खेद से खरफदवार को वाहर निकलवाना चाहिए निदाई गोडाई आपको कराना चाहिए तो ए टॉपिक था खरफदवार की रोगथाम आपको जो बैस्ट लगे आप उसका चैयन कर सकते हैं लहसुन की फसल पर प्रति एकल की दर्शन लागत कितनी लागत हमको लगनी वाली है तो खाद दवाई खेद तयार का खर्च वेसल डोज खरफदवार ना सक्यादी हम इस प्रिक करते हैं तो उसका खर्च सांती खाद वीज दवाई के सांस सांस निचाहिए यवाम थ्रिप्स की रोगथाम तो आप इन सभी को यदि कैलकुलेशन निकाला जाए तो त तो जेसी आप बेराइट लगाने वाले उस हिसाब से आपको खर्च लागत लगने वाली है क्योंकि लहसुन की फसल पर जातर जो सबसे ज्यादा महंगा आता है वो आता है शीर सी अंगले टॉपिक के ऊपर बात करते हैं उत्पादन तो आप एक एकर में पचास से लेकर प इस वीडियो के माध्यम से हम ऐसी खाद दवायों के बारें बताने वाले हैं जो उत्पादन को और भी बढ़ाने वाले हैं उपच को और भी ज़्यादा इंक्रीज करने वाले हैं तो इस वीडियो को यदि आपने अभी तक लाइक नहीं किया है तो वीडियो को लाइक जरूर कर देना और इस वीडियो को अंत तक जरूर देखना क्योंकि इस वीडियो पर हम आगए ऐसे ख़त का सेडूल इस परे सेडूल बताने वाले हैं जो लहसुन की फसल पर सस्ते पर चार चांद लगाने वाले हैं बने रहे इसे वीडियो पर बात करते हैं अंगले टॉपिक के बारे में लाइफ साइकल तो लहसुन की जो फसल है बुआई से एंड तक हारवेस्टिंग तक चार महीने इस फसल को तयार होने में लगते हैं यानि 120 दिन से लेके 125 दिन पर या फसल एकदम परिपक हो जाती है ए और फंगस का भी प्रकोब देखने के लिए मिलता है यादि कोई सबसे बड़ा सेरदार्ध है कोई सबसे बड़ी समस्या है तो बो है थ्रिप्स की रोक थाम करने के लिए और साथ ही हमारी लहसुन की फसल प्रॉपर गिरोध बढ़वार के साथ साथ फंगस ना आए और चालिस से पैतालिस दिन की होती है तो इमीडा क्लोरुप्रेड 17.8% EC को 15 ml लेना है और इसके साथ लेमडा सालो थ्रीन 5% EC को 30 ml और एक फपून नासक लेना है कारबेंडा जंबारा परशेंट प्लस मैंको जैब 63% WP फपून नासक को 40 ग्राम इन तीनों को 15 लीटर पानी में गोल करके स्टिकर मिक्स करके आपको स्प्रे कर देना है यह था आपकी फजल पर फर्स्ट स्प्रे सेकेंड स्प्रे तो जब लहसुन की फजल सेकेंड स्प्रे कर रहे हैं सतर से असी दिन की होती है तो ध्यान दीजिए इमीडा क्लोर प्रेट 40% प्लस प्रपरोनल 40% का जो कॉम्बिनेशन आता है 6-7 ग्राम लेना है और प्रोफेनोफोस 40% प्लस सापरमेटर 4% EC को 25 एमेल लेना है और इसके साथ आपको मिक्स करना है कैप्टेन 70% प्लस हैकजकुनोजोल का जो कॉम्बिनेशन आता है WP फपुन नसक को आपको लेना है 40 ग्राम इन तीनों को मिक्स करके 15 लीटर पानी में घोल करके स्प्रे कर देना है इस टीकर मिलाकर जैसे लेहसुन की फसल है प्याज की फसल है गोभी धान ग्याहूं मक्का जैसी फसलों पर इनकी जो लीफ होते हैं जादा सर्फिस रहती है घोल ठीक तरीके से चिपकता नहीं है तो इसके लिए सिलीकोन चिप को मिलाकर ही आपको इस्प्रे करना चाहिए तो लेहसुन की फसल पर जब भी स्प्रे कर रहे हैं बारस हो या फिर ना हो घोल प्रोपर पत्तों पर चिपके तो इन घोलों की शाथ आप सिलीकोन चिपको मिलाकर यानि स्टीकर मिक्स करके ही आपको इस्प्रे करना चाहिए यदि माली जी आपके खीत पर लेहसुन की फसल पर थ्रेप्स का अटेक बे काबू हो चुका है यानि कंट्रोल के बाहर हो चुका है तो ऐसे सिचिवेशन पर रोकना कापी ज्यादा मुश्कल हो जाता है तो उसके लिए एक ही उपाय भचता है इस कॉंबिनेशन को आप स्प्रे ले सकते हैं लेकिन कब इस्प्रे लेना है जब आपकी लेहसुन की फसल पर थ्रिप्स बे काबू हो जाए तो आप इस कॉंबिनेशन को स्प्रे कर सकते हैं वरना कोई जरूरत नहीं है डेलिगेट 5 से 6 ml प्लस घरडा का पुलिस आता है या फिर लेजेंटा आता है दस ग्राम इन दौनों को मिक्स करके स्टिकर मिक्स करके आप स्प्रे कर सकते हैं 15 लीटर पानी में घोल करके लहसुन की फसल पर थर्ड इस्प्रे तो जब हमारे लहसुन की फसल 80 से 50 दिन की होती है तो हमको त पल्टी और ब्राइटनेस को बढ़ा देगी तो 80 से 50 दिन की लहसुन की फसल होती है तो कंद को बढ़ाने के लिए और चमक को बढ़ाने के लिए पैकलो भूटरा जौल जो 23% SC आती है 8 ml लेना है और वोरान वी 20% वाली को 25 ग्राम लेना है और इसके साथ आपको एक वाटर बॉल्ब का साइज है वो काफी ज़्यादा बढ़ने वाला है गिरोध करने वाला है और स्टूरेच छमता भी बढ़ जाएगी एवां जो बोरान है यह स्टूरेच छमता को बढ़ाने के लिए और केल्सियम जो हम आपको आँगे बताने वाले केल्सियम से स्टूरेच छमत काफी ज़्यादा एन्हेंस होती है काफी ज़्यादा बढ़ जाती है अंगले टॉपिक के उपर बात करते हैं खाद का सेडिल तो पहली खाद उत्पादन और उपज को बढ़ाने के लिए हम सस्ति से सस्ति खाद दवाईयों के बारें बताने वाले हैं तो जब लहसुन की फसल 30 से 35 दिन की होती है तो पहली खाद हमको देना चाहिए पहली खाद पर यूरिया 45 किलोगराम और शागरी का दानेदार 8 किलोगराम इन दोनों को मिक्स करके जाड़ों के पास दे कर सीचाई कर दीजिए उच्च तम उच्च क्वाल्टी की रेजल्ट प्राप्त होंगे सेकंड खाद वाई से जब लहसुन की फसल 40 से 50 दिन की होती है तो यूरिया लेना है 45 किलोगराम और सुक्ष पोसक तत्व यक्त खाद 5 किलोगराम किसी भी बेस्ट कंपनी का इनके साथ आपको एक कीट ना सक को मिक्स करना किलोगराम पारिफास को लेना है एक लीटर तो किलोगराम पारिफास से क्या होगा कि जड़ों को काटने वाले कीट हैं उनको आप बड़े ही आसानी से कंट्रोल कर सकते हैं किलोगराम पारिफास एक लीटर तो तीसरी खाद पर हम केल्सियम नाइटेट 25 किलोग्राम प्रती एकड़ की दर से जड़ों के पास दे कर सिचाई करने बाले हैं तो लहसुन की फसल पर एथा खाद का सेडियूर तीन खाद देने बाले हैं जो हमारी फसल पर काफी अच्छा उपज उत्पादन बनस्पतिक बढ़वार को बढ़ाने वाली है जब फसल पकर तैयार हो जाए तो आपको सिचाई बंद कर देना चाहिए एवं फसल उखाल कर 10-12 दिनों तक वहीं खेत पर पड़ी रहने दें इन तीन चीजों पर काफी ज़्यादा फोकस रहता है यदि क्वाल्टी अच्छी है रेट अच्छा है तो आपको काफी अच्छा वेनिफेट होने वाला है दो लाख रोपे से ढाई लाख रोपे आप प्रती एकल की दर्शें कमा सकते हैं यह जो उत्पादर हैं घट भी सकता है और बढ़ भी सकता है काफी ज़्यादा रेट पर और काफी ज़्यादा क्वाल्टी पर नरभर करता है आमदानी खात का डोज बताया है इस पर सेडूल बताया है यदि कुछ इस प्रिकार यदि आप लहसुन की उननत तरीके से खेती करते हैं तो यकीन मानगे ज़्यादस ज़्यादा उत्पादन प्रोडक्शन होने वाला है और आपकी लहसुन की फसल पर कोई भी कीट आसपास खेत के भाटकने वाले नहीं हैं तो फ्रेंट्स आज की इस वीडियो पर हमने लहसुन की उननत सफल खेती की एटू जैड जानकारी सेयर की यदि आपको यह वीडियो पसंद आती है तो वीडियो को जादस जादा किसान भाईयों तक सेयर जैरूर करें वीडियो को लाइक करें खन्नवात नमस्कार जैजवान जैकेसान